Hello my dear student, today we are talking about this friction problem. Problem में क्या दे रखा है, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलता हूँ, ये क्वेश्चन आपको समझ में आएगा, ये पूरा वीडियो जरूर देखना। अब देखो प्रॉब्लम में दे रखा है, सबसे पहले प्रॉब्लम को देखो आप क्या दे रखा है। If coefficient of friction at the surface is point four five, यहाँ पर अपन को Friction कोफिशिएंट दे रखा है पॉइंट फोर टू दे रखा है, ठीक है ना। Then the force required to pull, ये जो फोर्स एफ लगा रहा है required to pull out the six K G block with in acceleration one point five metre per second square. ये बोल रहा है कि यहाँ पर कितना फोर्स अप्लाई करूं जिससे कि ये जो सिक्स के जी जो ब्लॉक है ना, ये इसका एक्सेलरेशन यहाँ पर one point five metre per second square हो जाए। मेरे को ये बोला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने इस पर फोर्स लगाया इस डायरेक्शन में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा। सबसे पहले देखो जिस पर फोर्स लगाया ना उस ब्लॉक की बात नहीं करते अपन, ठीक है ना। जिस पर, इस पर क्या फोर्स लग रहा है, इस पर एक ही स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, ठीक है ना। ये सिंपली स्ट्रिंग से कनेक्टेड है तो यहाँ पर ये टेंशन लगेगा, ठीक है। तो सिंपली मैं इसकी बात करूँ, टू के जी फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूँ टू के जी का। ये जो टू के जी ब्लॉक है ना, इसका फ्री बॉडी डायग्राम आपको बता रहा हूँ मैं। देखो सिंपली टू के जी का एक ब्लॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो यहाँ पर ये स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, इसका मतलब ये श्योर है कि ये ब्लॉक यहाँ से इस साइड तो नहीं जा सकता है, ठीक है ना, नहीं जा सकता। तो यहाँ पर सिंपली होगा क्या, यहाँ टेंशन बैकवर्ड में लगेगा, पॉइंट से अवे लगता है हमेशा, ठीक है। तो टेंशन स्ट्रिंग के कारण लगेगा इस पर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सिंपली मैं बात करूँ, इसने क्या किया, सिक्स के जी पर, सिक्स के जी पर एफ फोर्स लगाया। इसका मतलब क्या हुआ, इसने जैसे फोर्स इस पर लगाया तो यहाँ पर हुआ क्या, इस पर तो क्या होगा, इस पर सिंपली Friction बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा सिक्स के जी पर, लेकिन इस पर क्या लगेगा इस डायरेक्शन में, क्योंकि देखो इसको क्या करेगा, ये जो Friction बोलेगा, Friction बोलेगा, इन दोनों को भी Friction है, Friction है। इसका मतलब क्या हुआ, Friction कहेगा भैया तू पीछे मत रह, दो के जी के ब्लॉक को कहेगा कि भैया कहाँ पीछे क्यों रह रहा है, तू आगे चल, क्योंकि इसके रेस्पेक्ट में इसको फिक्स कर रखा है। यहाँ पर इसको फिक्स किया तो Friction तो इसको आगे और लेके जाएगा। यदि यहाँ पर स्ट्रिंग नहीं होती तो क्या होता, ब्लॉक आगे साथ साथ जाते, यहाँ पर कंडीशन होती तो, ठीक है ना। तो Friction इसको आगे की ओर लेके जा रहा है, तो Friction इस पर फॉरवर्ड एक्शन में लगेगा, Friction फॉरवर्ड एक्शन में लगेगा कि भैया आगे चल तू, ठीक है। अब सिंपली इसका तो फ्री बॉडी डायग्राम मैंने आपको बता दिया। अब देखो इसका वेट भी तो नीचे को लग रहा है, वो कितना एम जी, टू जी हो गया सिंपली, ठीक है। अब मैं बात करूं यहाँ पर इक्वेशन कैसे बनाऊंगा, मैं सिंपल बताऊंगा आपको। देखिए सिंपली होगा कि यहाँ पर Friction क्रिएट होगा, तो Friction तो इसका मैक्सिमम Friction लगेगा क्योंकि ये स्लाइड तो करेगा, और Friction कोफिशिएंट अपन को पॉइंट फोर टू दे रखा है, तो मैक्सिमम Friction लगेगा। वो कितना होगा Friction यहाँ पर, तो मेरा सिंपली Friction हो जाएगा म्यू इंटू नॉर्मल कितना है, म्यू Friction कोफिशिएंट यहाँ पर पॉइंट फोर टू हो गया। नॉर्मल की वैल्यू क्या होगा, जो उसका वेट होगा वही होगा नॉर्मल, टू जी हो गया, जी की वैल्यू टेन रख रहा हूँ मैं यहाँ पर सिंपली। तो इसको मैं क्या करूँगा, मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो मेरे पास यहाँ पर डबल हो जाएगा, ये फोर ये एट हो गया, एट पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है ना। तो मेरे पास एट पॉइंट फोर न्यूटन की Friction की वैल्यू आ गई। ओके, देन अपन बात करें यहाँ पर, तो मैंने बना लिया। अब मैं सिंपली बात किसकी कर रहा हूँ, इसकी सिक्स के जी ब्लॉक की। सिक्स के जी का एक ब्लॉक रखा हुआ है कुछ इस तरह से, Okay, there is no issue. अब यहाँ पर भी देखो Friction है, यहाँ पर भी Friction है। इस पर मैंने फोर्स लगाया आगे की ओर एफ, मैंने फोर्स लगाया एफ, मेरे को इसको एक्सेलरेट करवाना, जो कि क्वेश्चन में दे रखा है। यहाँ पर एक्सेलरेशन क्या होना चाहिए, 1.5 इसका एक्सेलरेशन होना चाहिए, ठीक है। तो इसको मैंने जैसे ही आगे की ओर खींचा तो Friction क्या है, Friction ने क्या कहा, इन दोनों को भी Friction लग रहा है, Friction का आगे मत जा, इसके रेस्पेक्ट में मोशन नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर टेंशन क्रिएट हो रहा है। तो इस पर Friction बैकवर्ड एक्शन में लगा, Friction कितना लगा, ये जो यहाँ पर देखो एक्शन का रिएक्शन आया, इस पर कितना लगा 8.4 आगे की ओर, इस पर बैकवर्ड एक्शन लगेगा एक पर, वो हो जाएगा 8.4, ठीक है। अब यहाँ पर भी क्या है, सरफेस खुरदरी है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर भी Friction आएगा, वो Friction कितना आएगा। अब देखो यहाँ पर दोनों ब्लॉक रखे हुए हैं, तो दो ब्लॉक रखे हुए, इसका मतलब यहाँ पर जो सरफेस पर जो नॉर्मल होगा ना, इन दोनों के कारण आएगा। तो टोटल वेट क्या है यहाँ पर सिस्टम का, टोटल वेट है 6 और 2, 8 के जी। तो 8 के जी का नीचे की ओर जो नेट वेट होगा ना, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वही नॉर्मल क्रिएट करेगा यहाँ पर, वो जो हो जाएगा एट जी, जी की वैल्यू 10 ले रहा हूँ, सिक्सटी एटी न्यूटन हो गया। तो यहाँ पर इन दोनों का वेट नीचे की ओर लग गया जो कि 80 न्यूटन होगा, वही तो यहाँ पर सरफेस पर नॉर्मल क्रिएट करेगा, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर Friction में मान लेता हूँ एफ आर वन है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो एफ आर वन की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, सिंपली एफ आर वन हो जाएगा मेरा म्यू इंटू नॉर्मल। अब देखो म्यू की Friction कोएफिशिएंट तो मेरे को दे रखा है 0.42, वैल्यू पुट कर दे रहा हूँ 0.42, मल्टीप्लाई नॉर्मल क्या होगा, नॉर्मल मैंने बताया यहाँ पूरे को सिस्टम आना है, यहाँ पूरा ये दोनों क्या कर रहा है, ये दोनों अपन देखो यहाँ पर ब्लॉक है ही नहीं, टोटल मान लेते हैं एट के जी का ही ब्लॉक है, तो यहाँ पर सिंपली ये नॉर्मल क्या लगा था, एट जी लगा था, तो यहाँ पर एट जी ही लगाएगा नॉर्मल, तो सिंपली एटी न्यूटन हो जाएगा मेरा। ओके, then मेरे पास ये Friction आ गया, ठीक है। और अपन क्या कर सकते हैं, देखो मेरे पास Friction की वैल्यू आ गई, तो सिंपली इसने बोला है कि यहाँ पर इसका एक्सेलरेशन 1.5 होना चाहिए, इसका मतलब net force equal to mass into acceleration, यही तो होगा कंडीशन यहाँ पर, ठीक है। Net force equal to mass into acceleration, इसका मतलब क्या हुआ, मेरे को इसने बोला है कि इसका एक्सेलरेशन हो जाना चाहिए 1.5, क्योंकि फोर्स इस डायरेक्शन में लगा रहा है तो एक्सेलरेशन भी इसने बोला है कि इस डायरेक्शन में होना चाहिए, ठीक है, इतना होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, ये वाला फोर्स ज़्यादा है तभी तो इसका एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में हो रहा है इस ब्लॉक का, ठीक है ना। तो नेट फोर्स अपन लिख सकते हैं यहाँ पर, देखो एफ माइनस का, ये Friction दोनों डाउन बैकवर्ड डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो सिंपली यहाँ पर एक तो एफ आर माइनस का हो जाएगा एफ आर वन, ये दोनों Friction को माइनस कर दिया, तो नेट फोर्स इस ब्लॉक पर इतना ही है, इक्वल टू क्या है मास, इसका मास अपन को 6 दे रखा है और क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पर एक्सेलरेशन इतना होना चाहिए, ठीक है ना। तो सिंपली मैं वैल्यू रख दे रहा हूँ यहाँ पर, एफ आर की वैल्यू, Friction की वैल्यू मेरे पास गिवन है, यहाँ पर 8.4 फाइंड कर लिया मैंने यहाँ पर सिंपली, तो 8.4 हो गया मेरा, माइनस का Friction एफ आर वन ये भी मैंने फाइंड कर लिया, तो यहाँ पर सिंपली मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ इसको, 16 आ जाएगा और 1 चला जाएगा 33, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो इस तरह से कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर अपना आ जाएगा पॉइंट आ जाएगा 33.6, ठीक है ना। अब देखो सिंपली अपन बात करें ये वैल्यू आ गई इक्वल टू क्या होगा, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, नाइन पॉइंट जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। अब सिंपली अपन बात करें, इसको कैलकुलेशन कर लेना आप, यहाँ पर एफ की वैल्यू आ जाएगी अपन के पास सिंपली नाइन प्लस का एट पॉइंट फोर हो जाएगा, प्लस का थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स आ जाएगा। आप इसको कैलकुलेट कर देना तो सिंपली अपन के पास Friction की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर। देखो यही तो अपन को फाइंड करना था, यहाँ पर इसने बोला है कि यहाँ पर Friction कोएफिशिएंट दे रखा है, ठीक है। फाइंड क्या करना था अपन को यहाँ पर सिंपली, हाँ एफ फोर्स क्या है, ठीक है। Then the force required to pull six जो किससे पुल करूँ, यहाँ पर फोर्स कितना अप्लाई करूँ जिससे कि यहाँ पर इसका एक्सेलरेशन इतना हो जाए। तो सिंपली अपने फाइंड किया लिया, ये friction force की वैल्यू ये होनी चाहिए, ठीक है ना। न्यूटन में आ जाएगा, कैलकुलेट कर लेना इसको आप, ठीक है ना। मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया है, आई होप आपको ये कंसेप्ट जरूर क्लियर हो गया होगा।